अगर आप बिना किसी प्रूफ के अपने Aadhar card में एड्रेस चेंज करवाना चाहते तो इस फॉर्म को फिलअप करके आप अपने आसानी से Aadhar card में एड्रेस चेंज करवा सकते हैं। इस फॉर्म का नाम है self declaration form the head of family, यानी कि ये फॉर्म उसके पास फिलअप करवाना है होगा जिसके बेस पर आप अपने Aadhar card का एड्रेस चेंज करवाना चाहते हैं। तो चलिए देख लेते हैं कि इस फॉर्म को कैसे बिना किसी भूल किए अच्छे से भरना है। तो आपको यहाँ पे उस व्यक्ति का नाम डालना है जिसके बेस पर आप अपना एड्रेस चेंज करवाना चाहते हैं। जैसे कि अगर आप एक वाइफ हो तो आपके पति का नाम यहाँ पे डालना है और उसके Aadhar card में जैसा एड्रेस है वैसा ही एड्रेस आपको यहाँ पे डाल देना है। यहाँ पे आपके पति का आधार नंबर डालना है। यहाँ पे आपका नाम आएगा और यहाँ पे आपका आधार नंबर डालना है। आपको यहाँ रिलेशन टाइप डालना है, जैसे जिसके बेस पर आप अपना एड्रेस चेंज करवा रहे हैं उसके साथ आपका क्या संबंध है वो आपको यहाँ पे डालना है। जैसे कि इस केस में हम वाइफ डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे उस व्यक्ति का नाम आएगा जिसका एड्रेस चेंज करवाना चाहते हैं। यहाँ पे भी उस व्यक्ति का ही नाम आएगा। यहाँ पे आपको उस व्यक्ति का साइन करवाना है जिसके बेस पर आप अपने Aadhar card में एड्रेस चेंज करवाना चाहते हैं और यहाँ पे आपको डेट डाल देना है। यहाँ पे आप नीचे देखेंगे कि ये फॉर्म अगर आप अपने एड्रेस अपडेट एड्रेस में अपडेट करवाना चाहते हेड ऑफ फैमिली के बेस पर तो ही ये फॉर्म वैलिड रहेगा। और सेकंड नंबर पर आपको देखने को मिलेगा कि ये फॉर्म भरने के बाद यहाँ पे जो डेट डालेंगे उसके तीन महीने तक ही ये फॉर्म वैलिड रहेगा। तो ये फॉर्म भरकर आप अपने नज़दीकी आधार सेंटर जाकर आसानी से आप अपने Aadhar card में एड्रेस चेंज करवा सकते हैं। हम देखेंगे कि आप ये फॉर्म कैसे डाउनलोड कर सकते, कैसे प्रिंट करवा सकते हैं। तो आपको अपने मोबाइल में कोई भी एक ब्राउज़र को ओपन कर देना है और आपको यहाँ पे सर्च बार में सर्च कर देना है self declaration form H O F. आप जैसे ही ये टाइप करेंगे इसके बाद आप सर्च करेंगे तो आपको पहले नंबर पे ही जो वेबसाइट मिलेगा इस पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे स्क्रॉल करके नीचे जाना है। जैसे ही आप स्क्रॉल करके नीचे जाते हैं थोड़ा आपको नीचे जाना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पे ये फॉर्म देखने को मिल जाएगा। ये फॉर्म आपको डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे आपको दिख रहा है download self declaration the head of family, इस पे आप क्लिक करके आप अपना फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं।
ये फॉर्म में आप यहाँ पे नीचे जाएंगे तो आपको यहाँ पे तीसरे नंबर पे जो फॉर्म दिखेगा इसको आपको अपने मोबाइल से प्रिंट करवा लेना है और आपको मैंने जैसे बताया है आपको वैसे ही इसको कैपिटल में फिलअप कर देना है और आपके नज़दीकी आधार सेंटर जाकर आप अपने एड्रेस में चेंज करवा सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़रूर Like और Share कर देना और चैनल को ज़रूर Subscribe करना। Thank you दोस्तों।